नमस्ते जी, कैसे हैं आप? PAVITRA VACHAN यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। आप सभी को छठ पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं। छठ पर्व में सूर्य देव की उपासना का बहुत बड़ा महत्व है। चार दिनों का ये महापर्व कार्तिक शुक्ल के चौथ से लेकर कल सप्तम को समाप्त होगा। इस दौरान छठी की पूजा सबसे बड़ा है। छठ महापर्व में भगवान सूर्यदेव और उनकी बहन छठी मैया की पूजा उपासना की जाती है। जितना खूबसूरत गंगा मैया की संध्या आरती है, ठीक उसी तरह संध्या वेला में डूबते सूरज को अर्घ्य दिया जाता है इस सुंदर व्रत त्योहार में। उगते सूरज को अर्घ्य देना हमारे महान सनातन धर्म की प्रथा है, किंतु यही एकमात्र ऐसा पर्व है जिसमें डूबते सूरज को भी अर्घ्य देकर सूर्य भगवान के प्रति सम्मान को व्यक्त किया जाता है। मान्यता है कि सूर्यदेव की कृपा से घर में धन धान्य का भंडार रहता है। छठी माएँ संतान प्रदान करती हैं। ज्योतिष के अनुसार सुबह सूर्य को अर्घ्य देने से व्यक्ति का स्वास्थ्य ठीक रहता है। वहीं दोपहर को सूर्य को अर्घ्य देने से समाज में पद मान सम्मान बढ़ता है। ढलते सूरज को शाम को अर्घ्य देने से जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहती है। छठ पूजा को सबसे कठिन व्रत माना जाता है। इस पर्व में 36 घंटों का निर्जला व्रत रखा जाता है और पूरी निष्ठा के साथ कई नियमों का पालन करते हैं। अगर आप भी इस छठ पर छठी मैया की कृपा पा लेना चाहते हैं तो भूल कर भी व्रत करते और सूर्य को अर्घ्य देते समय इन गलतियों को करने की भूल ना करें। छठ पूजा में सफाई का बहुत महत्व है। छठ पूजा का प्रसाद बनाने वाली जगह साफ सुथरी होनी चाहिए। प्रसाद को गंदे हाथों से ना तो छूना चाहिए और ना ही बनाना चाहिए। छठ पूजा का प्रसाद उस जगह पर नहीं बनाना चाहिए जहां खाना बनता हो। पूजा का प्रसाद मिट्टी के चूल्हे पर ही पकाएं। पकवान में साधारण नमक का प्रयोग ना करें, सेंधा नमक का ही प्रयोग करें। साधारण नमक को इस दौरान छूना भी वर्जित है। प्रसाद बनाते वक्त कुछ भी खाना नहीं खाना चाहिए। प्रसाद बनाते वक्त और पूजा के दौरान हर किसी को साफ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। छठ पूजा के दौरान सात्विक भोजन करें। प्याज लहसुन के सेवन से दूर रहें, इन्हें घर पर भी ना रखें। छठ पूजा व व्रत के दौरान मांसाहार, शराब, धूम्रपान का सेवन नहीं करना चाहिए। छठ पूजा के लिए फल चुनते समय खराब फल थाल में ना रखें। ध्यान रखें, पूजा में रखे जाने वाले फल ताज़े होने चाहिए। छठ की पूजा के थाल का कपड़ा भी गंदा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। थाल के लिए कपड़ा चुनते समय ध्यान रखें कि वो साफ और पीले रंग का हो। इस व्रत में दोनों महिलाएं और पुरुष नवीन वस्त्र पहनते हैं जिनमें सिलाई भी नहीं की गई हो।
नवीन वस्त्र पहन ना सके तो बिल्कुल साफ सुथरे वस्त्र धारण करें। सूर्य भगवान को जिस बर्तन से अर्घ्य देते हैं वो चांदी, स्टेनलेस स्टील, ग्लास या प्लास्टिक का नहीं होना चाहिए। सूर्य को अर्घ्य देने के लिए कोशिश करें कि बांस से बनी बर्तन का इस्तेमाल किया जाए। छठ व्रतियों को बिस्तर पर नहीं सोना चाहिए। व्रत करने वाली महिलाओं को फर्श पर चादर बिछाकर सोना चाहिए। बिना हाथ धोए पूजा के किसी भी सामान को ना छुएं। बच्चों को छठ पूजा का प्रसाद जूठा ना करने दें जब तक छठ पर्व संपन्न ना हो जाए। छठ पूजा में व्रत रख रहे लोगों को अपशब्दों और अभद्र भाषा का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। छठ पूजा के दौरान सूर्य को अर्घ्य देते समय अपने मन में किसी के लिए भी किसी भी तरह के बुरे विचार ना लेकर आए। दोस्तों, इन सभी नियमों का ध्यान रखें छठ महापर्व में। छठी मैया तो है बहुत दयालु, वे अपने भक्तों का अहित नहीं करती, सदैव अपने भक्तों की रक्षा करती है। इस कलयुग में जो भी भक्त पूरे भक्तिभाव से उनकी पूजा करता है, उनकी सारी मनोकामनाएं माता पूर्ण करती हैं। यदि आपने अब तक इनकी कथा हमारे चैनल पर नहीं देखा है तो अभी इसी वक्त इस लिंक पर क्लिक करके यह वीडियो देख सकते हैं। यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट अवश्य करिएगा। इस तरह के और वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी मुझे इजाज़त दीजिए दोस्तों, हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय छठी मैया की।